Hello everybody, welcome to ARHAAN ENTERTAINMENT. तो यार ये वीडियो में कुछ ऐसी बातें मैं बोलूँगा इस पर्टिकुलर मूवी को लेकर जिसके वजह से बहुत सारे लोग नाराज़ हो सकते हैं, लेकिन ये मेरा अपना एक ओपिनियन है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Pushpa मूवी की, जो कि ऑलमोस्ट तीन घंटे की है। आज की तारीख में जो ऑडियंस है वो लोग थोड़ा सा बोरियत फील करते हैं, क्योंकि भले वो लोग वेब सीरीज देख लेंगे दस दस बारह बारह घंटे की, लेकिन मूवीज़ के मामले में आज की तारीख में तीन घंटे की मूवीज़ देखना मतलब उनके लिए बहुत ही एक सर दर्द हो जाता है। लेकिन साउथ वाले आज भी तीन घंटे की मूवीज़ उतनी ही इंटरेस्टिंग बनाते हैं। खैर Pushpa में कुछ नेगेटिविटी है वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको प्लॉट बता दूँ कि कहानी सिंपल सी है कि अल्लू अर्जुन यहाँ पर एक रोल प्ले करे जिसका नाम है पुष्पराज। वो एक मजदूर है कि वो मजदूर कैसे एक बड़े सिंडिकेट यानी कि रेड सैंडलवुड का बड़ा स्मगलर बनता है, और वो स्मगलर बनता कैसे है, फिर क्या कुछ होता है, ये सब कुछ जानने के लिए आपको ये पार्ट वन देखना पड़ेगा। पार्ट टू भी आएगा डेफिनेटली नेक्स्ट ईयर ही आ जाएगा। खैर अब बात करें इस मूवी की नेगेटिविटी की, जो कि मैं सबसे पहले बता रहा हूँ, वो है रश्मिका मंदाना। रश्मिका मंदाना को इस पर्टिकुलर मूवी में क्यों लिया मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा। और इस मूवी में जितने भी रश्मिका के सीन्स है, अगर वो सीन्स ना भी होते और उनकी जगह पे कोई ऐसी एक्ट्रेस होती जिसको वो लोग स्क्रीन टाइम देते ही नहीं, एकदम ना के बराबर दिखाते, तो भी मूवी में इंटरेस्ट बनाया रहता। उल्टा मुझे ऐसा लग रहा था कि मूवी में जो जो इंटरेस्ट बन रहा है वो वो इंटरेस्ट खत्म हो रहा है जब जब रश्मिका की एंट्री हो रही है। ना उनके कैरेक्टर में कोई डेप्थनेस थी, ना ही उनकी कैरेक्टर में कुछ दम लगा मुझे। तो रश्मिका के कैरेक्टर सिर्फ और सिर्फ इस मूवी मूवी की लेंथ बढ़ा रहा था, बाकी कुछ भी नहीं। और हाँ, नेगेटिव इम्पैक्ट डाला था। वो इम्पैक्ट ये है कि वो जो एक इंटरेस्ट बिल्ड हो रहा था ना, कहीं ना कहीं उसके आने से पूरा इंटरेस्ट खत्म हो रहा था, एटलीस्ट मेरा खत्म हो रहा था। और इसी वजह से जो तीन घंटे की ऑलमोस्ट मूवी है वो आराम से ढाई घंटे की हो सकती थी अगर मेकर्स चाहते तो, जो कि मेकर्स ने ऐसा नहीं किया। उसके अलावा मूवी का जो क्लाइमैक्स है, जो कि मुझे सेकंड इसका नेगेटिव पॉइंट लगा, क्लाइमैक्स मालूम है मुझे कि बहुत ही अनएक्सपेक्टेड क्लाइमैक्स। हम लोग को लगा था कि कुछ KGF वाला क्लाइमैक्स होगा, या मतलब बहुत सारी ऐसी मूवीज आती है जिसमें क्लाइमैक्स ऐसा होता है जो आदमी एज ऑफ the seat आ जाए कि यार अरे यार शिट, यहाँ पर मूवी खत्म कर दिया। तो वो क्लाइमैक्स में मुझे दम नहीं लगा। हालांकि कुछ अलग करने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी इससे भी बेटर किया जा सकता था सुकुमार सर की टीम के द्वारा, जो कि नहीं हुआ। तो ये दोनों इस पर्टिकुलर मूवी की मुझे नेगेटिव पॉइंट लगी। अब बात करें इस मूवी के मैं कैरेक्टर्स की, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे, लेकिन एक ही कैरेक्टर है जो आपको इस पूरी मूवी में आपका दीवाना बना देगा, वो है पुष्पराज का कैरेक्टर। वो एक ऐसा कैरेक्टर है जो कि आपको आमतौर पर लाइफ में देखने को नहीं मिलता। मतलब इतना डेयरिंग बाज होना और सब चीज़ें करेक्ट वे में करना, भले उसमें बहुत डेयरिंग लगती है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें लगती है जो एक आम इंसान नहीं कर सकता। तो यहीं पर तो एक हीरो, एक ऐसा लार्जर देन लाइफ कैरेक्टर हमें देखने को मिलता है जो कि हर एक ऑडियंस को अपने साथ कनेक्ट कर ले और ऑडियंस कहीं ना कहीं उस कैरेक्टर में खुद को इमेजिन करने लगे। और इंडिया की जितनी भी ऑडियंस है वो लोग इसी तरह के कैरेक्टर्स को बहुत पसंद करती है, क्योंकि इंडिया में बहुत सारी चीज़ें या आमतौर पर इंसान बहुत सारी चीज़ें ऐसी नहीं कर पाता जो वो एक्टर को देखकर इमेजिन कर कर ही खुश हो जाता है। तो Pushpa राज कहीं ना कहीं ऑडियंस को बहुत पसंद आएगा और ये सबसे बड़ा और सबसे लाजवाब कैरेक्टर इस पर्टिकुलर मूवी में लिखा है। उसके अलावा यहाँ पर आपको बहुत सारे विलन्स, यानी कि कुछ विलन्स, फिर उसके ऊपर का विलन, फिर उसके ऊपर का विलन्स देखने को मिलेंगे। तो यानी कि यहाँ पर विलन्स की अच्छी खासी लाइन देखने को मिलेगी, लेकिन कोई भी विलन Pushpa राज के सामने पानी कम चाय ही लगा इस पूरी मूवी में। मूवी की सिनेमेटोग्राफी बहुत अच्छी है, बहुत ही बड़े स्केल में इस मूवी को शूट किया और यकीन मानो सुकुमार सर ने वो जितने भी जो बड़े-बड़े व्यू, वो ड्रोन शॉट ले या कैमरा मूविंग शॉट ले ना, वो आप लोग फील कर सकते हो कि हाँ यार मेहनत बहुत की इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी में। एक्शन सीन्स बहुत अच्छी तरह से कोरियोग्राफ किए हैं, मज़ा आ गया। और जितने भी वो जो फॉरेस्ट में शूटिंग की गई है यार, उस टाइम पे तो एकदम ब्रेथ टेकिंग सीन्स लग रहे थे। मूवी का बीजीएम बहुत अच्छा है और सॉन्ग्स बहुत अच्छे हैं, लेकिन सामी सामी जो सॉन्ग है वो अगर वो नहीं भी होता तो कितना कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगेन मूवी की जो लेंथ है उस वजह से और भी ज़्यादा शॉर्ट हो जाती है, जो कि बहुत अच्छी बात होती है। डायरेक्शन बहुत अच्छा है, एडिटिंग मूवी की थोड़ी और भी अच्छी तरह से की जा सकती थी, जो कि अगेन नहीं किया। लेकिन मैं एक बात बता दूं कि साउथ की जो ऑडियंस है उनको तीन घंटे की मूवीज़ देखना पसंद है, लेकिन जो आज की जो हिंदी ऑडियंस है वो कहीं ना कहीं तीन घंटे की मूवी अब नहीं देख पाती है, मोस्टली दो घंटा या सवा दो घंटा या ज़्यादा से ज़्यादा ढाई घंटा। तो यहाँ पर ये मूवी शायद हिंदी ऑडियंस को पसंद ना आए, लेकिन अगर बॉलीवुड के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो बॉलीवुड की फिल्मों से बेटर ये मूवी है, जिसमें आपको मेहनत, जिसमें आपको कैरेक्टर डेवलपमेंट, जहाँ पर आपको काफ़ी कुछ चीज़ें ऐसी जो आपको पता भी नहीं है, मतलब एक अच्छा खासा कंटेंट देखने को मिलता है जो कि आपको बॉलीवुड की प्रीवियस कुछ भी मूवीज़ में नहीं देखने को मिलता, जो कि एक फैक्ट बात है। चाहे वो सूर्यवंशी हो, चाहे वो चंडीगढ़ का आशिकी हो, चाहे वो आने वाली जर्सी हो जो कि एक रीमेक है तेलुगु मूवी का, जो कि मैं रीमेक को सपोर्ट नहीं करता। क्यों करे सपोर्ट जब हमको ओरिजिनल देखने को मिले सेम पैसे में, तो फिर रीमेक क्यों देखे। और 83 की बात करूँ जो कि आने वाली, तो क्रिकेट के ऊपर हम लोग और कितनी मूवीज़ देखेंगे मुझे आप लोग खुद ही बताओ। तो अगर Pushpa जैसी यूनिक मूवी जहाँ पर हम लोग कुछ हटके अलग चीज़ देखने को मिले और इतनी बड़े स्केल में देखने को मिले, तो आदमी क्यों ना जाए देखने के लिए। अगर आप एक्टर्स के परफॉर्मेंस की बात करें, जो कि मैंने आपको लास्ट में रखा था क्योंकि बहुत सारे लोग वीडियोस पूरा नहीं देखते, तो उनके फेवरेट एक्टर की बात करूँ तो यार अल्लू अर्जुन ने अपने कैरेक्टर में इतनी जान डाल दी कि वो बता नहीं सकता कि ये वही एक्टर है जो, जो आपको आला वैकुंठपुरम में देखने को मिला था। मतलब इतना ज़्यादा चेंजेस, इतना ड्रास्टिक चेंज, मैं वर्ड्स नहीं अल्लू अर्जुन के लिए। और वो अपने रोल में बहुत अच्छे लगा। हालांकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि अल्लू अर्जुन इतना अच्छा एक्टर नहीं है जितना वो एक्शन और डांस कर लेता है, लेकिन यार इस मूवी में उसने परफॉर्मेंस भी किया है जो कि बहुत ही लाजवाब किया। और एक सेकंड के लिए भी ऐसा नहीं लगता कि अल्लू अर्जुन, ऐसा लगता है कि हम लोग Pushpa राज उस कैरेक्टर को ही देख रहे हैं। और मेरे फेवरेट फहाद फासिल जो कि आंखों से एक्टिंग करते हैं, उनका काम यहाँ पर बहुत कम है, मतलब एकदम ना के बराबर है, बस वो एंड एंड में आते हैं। लेकिन टकलू ने <laughs> जो एक आने के बाद जो अपना मैजिक दिखाया है और उनका मैजिक जो पार्ट टू में शाइन करेगा, वो जो उनकी स्माइल थी ना एंड में, वो स्माइल बहुत कुछ कहती है कि भाई अब मैं आग लगाने वाला हूँ पार्ट टू में। और डेफिनेटली देखना अल्लू अर्जुन को भी एकदम बोलते हैं ना फीका कर देंगे फहाद फासिल इसके पार्ट टू में। तो यार बहुत ही ज़्यादा मैं इंप्रेस हुआ और मैं एक्चुअली फहाद फासिल मेरे फेवरेट भी है, तो यहाँ पर थोड़ा बाइस फील कर सकता हूँ। रश्मिका मंडी का मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, मुझे ऐसा लगता है कि उनकी इस पर्टिकुलर मूवी में कोई ज़रूरत नहीं थी। और I hope so कि पार्ट टू में शायद उनके कैरेक्टर में कुछ ऐसी चीज़ें डालें जिस वजह से ऑडियंस शायद उनको पसंद करे, या तो उनकी डेथ दिखा देंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा मुझे लगता है पार्ट टू में, तो शायद मुझे थोड़ा अच्छा लगे।
यार पेरेंटल गाइडेंस में इतना ही बोलूँगा, मूवी में अश्लील सीन्स कुछ नहीं है, जितना भी है वायलेंस है, तो ध्यान में रख लेना। मैं इस मूवी को रेटिंग दूंगा 7.5 आउट ऑफ 10।
यार बस इस वीडियो में इतने। अगर आप लोगों ने पुष्पा मूवी देखी तो आपको कैसी लगी वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then stay safe.